गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? तो हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं हिंदी का। क्या नाम है इसका? जहाँ चाहा वहाँ रहा। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमने कोई कार्य है, कोई काम है, उसको करने का हमने ठान लिया कि हमें ये काम करना है, तो उस काम को करने के लिए अपने आप ही हमारे सामने रास्ते बन के जाएंगे। ठीक है, अगर तुमने एक बार ठान लिया कि हमें ये काम करना ही करना है, चाहे इतना मुश्किल क्यों ना काम हो, ठीक है, तुम्हें कोई रोक नहीं सकता उस काम को पूरा करने से। तो ऐसे ही इस चैप्टर में एक स्टोरी दे रखी है। वो स्टोरी एक ईला नाम की एक लड़की है, उसकी एक एक स्टोरी दे रखी है जिसमें ये सामने पिक्चर दिखाई दे रही है आपको। इस लड़की का नाम है ईला, जिसके हाथ जो है वो ढंग से काम नहीं कर पाते। जो हम इजली जो आसानी से अपने हाथों से काम कर पाते हैं वो ये काम नहीं कर पाती। तो उसने क्या करा, अपने हाथ अपने हाथों की जो चुनौती थी कि वो अपने हाथों से कोई भी काम नहीं कर पा रही थी, उसने वो सभी काम अपने पैरों से करना सीखा। जैसे आप सामने देख सकते हो पिक्चर में कि ये अपने पैरों से काम कर रही है। ठीक है, जैसे हम अपने हाथों से क्या काम करके कपड़े धोना हो गया है ना, खेलना हो गया, या फिर कुछ भी काम जो हमें लिखना हो गया, ये सब चीज़ें हम अपने हाथों से करते हैं। तो यही सारे काम ईला ने अपने पैरों से करना सीखा। उसके मन में एक चाह थी कि मैं सारा काम कर सकूं। ठीक है, और जब वो करने लगी सभी कामों को, धीरे धीरे उसका नाम पूरी दुनिया में फेमस हो गया। इसके बारे में स्टोरी रीड करते हैं एक बार। मलमली मलमली धोती का बादामी रंग खिल उठा था। तो एक मलमली धोती है, कौन से कलर की है? बादामी रंग। ठीक है, वो इतना ज़्यादा खिल रहा था। किनारों पर कसूती के टाकों से पिरोई हुई बेल थी। पल्लू पर बरवा टाके अपनी कम अपना कमाल दिखा रहे थे। जो ये मलमली धोती है, इसके किनारों पर कसूती धागे से एक बेल बनी हुई थी और जो उसका पल्लू है उसे भरवा टाके से इन्होंने नई नई चीज़ें उसमें बना रखी थी, जिसके वजह से वो मलमली धोती जो है वो और भी ज़्यादा सुंदर लग रही थी। सुनहरे रूपहले बेल बूटों से जान आ गई थी मलमल में। इन बेल बूटों को सजाया था ईला सचानी ने। ईला की हिम्मत की अनोखी मिसाल है ये कढ़ाई के नमूने। तो उसने उस मलमली धोती में अलग अलग चीज़ की कढ़ाई कर रखी है, अलग अलग टाके लगा रखे हैं, जिसके वजह से क्या हुआ, उसके अंदर और ज़्यादा वो धोती और ज़्यादा सुंदर लगने लग गई। और ये सब किसने किया था? ईला नाम की एक लड़की है उसने।
छब्बीस साल की ईला गुजरात के सूरत ज़िले में रहती है। उनका बचपन अमरेली ज़िले के राजकोट गाँव में अपने नाना के यहाँ बीता। तो 26 साल की ये है ईला, गुजरात में रह, गुजरात के सूरत में ये रहती है। और कहाँ पर रहती है? अपने नाना के घर पे। साँझ होते ही मोहल्ले के बच्चे घरों से बाहर आ जाते, कुछ मिट्टी में आड़ी तिरछी लकीरें खींच के, कुछ कनेर के पत्तों से पिक-पिकी बजाते, कुछ गिट्टे खेलते, कुछ इधर उधर से टूटे फूटे घड़ों के ठिकरे बटोर कर पिट्ठू खेलते। तो साँझ मतलब कि जब शाम हो जाती है, शाम होते ही मोहल्ले के सभी बच्चे बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद सब मिलकर आपस में गेम खेलते, जैसे टेढ़ी मेढ़ी लाइनें खींचकर उसमें खेल, मिट्टी में लाइनें खींच के उसमें कोई खेल करते वो ली पत्तों का यूज़ करते हुए उसको बजाते पत्तों को। जैसे पत, जैसे लीव्स होती है उससे हम आ, ये पत्तों का यूज़ करते हुए उसमें से वो आवाज़ें निकालते और कुछ गिट्टे खेल के, कुछ जो घड़ों के टुकड़े होते हैं उससे पिट्ठू खेलते। जब इन खेलों से मन भर जाता तो पेड़ की डालियों पर झूला डालकर ऊँची ऊँची पेंगे लेते और ऊँचे स्वर में एक साथ गाते। और जब इन सभी खेलों से इनका मन भर जाता तो वो पेड़ पर एक लम, एक झूला बनाकर उसको झूलते और गाना गाते, कच्चे नीम की निबोर, निबोरी सावन जल्दी आयो रे। तो वो जब झूला झूलते तो सब बच्चे मिलकर गाना गाते, कच्चे नीम की निबोरी सावन जल्दी आयो रे। ईला गाने में तो उनका साथ देती पर उनके साथ पेंगे नहीं ले पाती। ईला गाने में तो उनका साथ देती पर उनके साथ पेंगे नहीं ले पाती। रस्सी पकड़ने को हाथ बढ़ बढ़ाती मगर हाथ तो उठते ही नहीं थे। तो क्या हुआ, जैसे सब बच्चे एक साथ मिलकर झूला झूलते उस पर, तो ईला भी उनके साथ, उनका उस ईला का भी मन करता कि वो भी उनके साथ खेले, उनके साथ गाना गाती ज़रूर थी, लेकिन वो उनके साथ पेंगे नहीं ले पाती थी, क्योंकि जब वो झूला झूलने के लिए आगे बढ़ती तो उसके जो हाथ थे वो आगे वो उठ ही नहीं पाते। वह चुपचाप एक किनारे बैठ जाती, तो जिसके वजह से क्या है, वो वहीं पर ही चुपचाप एक कोने में जाके बैठ जाती। मन ही मन सोचती, मैं भी ऐसा कुछ क्यों नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि उसके उसके हाथ में प्रॉब्लम थी, जिसके वजह से क्या है, वो मन में अपने मन में ही बोलती कि सब बच्चे इतना इतनी मस्ती करते हैं तो मैं सबसे अलग क्यों हूँ, मैं क्यों नहीं कर पाती हर तरीके का काम।
बच्चे भी चाहते कि ईला किसी ना किसी तरह तो उनके साथ खेल सके। और जब वो अलग से चुपचाप जाके किसी किनारे पर बैठ जाती ईला तो सब बच्चों का मन भी दुखी हो जाता, क्योंकि उनका भी मन, बच्चों का भी मन था कि ईला उनके साथ खेले। कभी कभार वह पकड़म पकड़ाई और विष अमृत अमृत के खेल में शामिल हो जाती। साथियों के साथ जमकर दौड़ती, मगर जब धप्पा करने की बारी आती तो फिर निराश हो जाती। तो कभी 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 सब मिलके पकड़म पकड़ाई जैसा गेम खेलते तो उसमें क्या होता, जब धप्पा करने की बारी आती तो उसमें भी इला निराश हो जाती। हाथ ही नहीं उठेंगे, धप्पा कैसे हो देंगे। अब जब आप पकड़म पकड़ाई खेलते हो तो उसमें धप्पा गिरने के लिए अपने हाथों से करना होता है, तो उसके लिए भी इला अपना हाथ नहीं उठा पाती, तो जिसके वजह से क्या है वो निराश हो जाती। वो ऐसा कहती कि जब धप्पा जब धप्पा गिरने के लिए हाथ नहीं उठेंगे तो धप्पा वो कैसा होगा। ठीक है, इस बात से वो निराश हो जाती कि वो जब उनके साथ गेम खेल के वो धप्पा नहीं कर पाती वो। वह बहुत कोशिश करती पर उसके हाथों ने तो जैसे उसका उसका साथ ना देने की ठान रखी हो। तो उसने बहुत बार कोशिश करी कि अपना वो हाथ उठा सके और सबके साथ खेल सके, ठीक है, लेकिन वो नहीं कर पा रही थी उसको। ईला ने अपने हाथों की इस जिद को एक चुनौती माना। तो अब वो हाथों से कुछ भी काम नहीं कर पा रही, तो उसने इसी चीज़ को अपनी एक चुनौती माना। किस तरीके उसने अपना काम करना शुरू किया, अब आगे बताएँगे इसमें। उसने वह सब अपने पैरों से करना सीखा जो हम जो हम हाथों से करते हैं। तो वो अपने हाथों से कुछ भी काम नहीं कर पा रही थी, उसने बहुत कोशिश करी लेकिन उसका जो हाथ था वो उठ ही नहीं पाता। तो उसने क्या करा, वो सभी काम उसने पैरों से करना शुरू किया जो लोग, जो हम जैसे लोग हाथों से करते हैं। दाल भात खाना, दूसरों के बाल बनाना, फर्श बुहारना, कपड़े धोना, तरकारी काटना, यहाँ तक कि तख्ती पर लिखना भी। तो हम हाथों से क्या क्या काम करके खाना बनाना करते हैं, सफाई करते हैं घर की, बाल बनाते हैं, कपड़े धोते हैं, सब्जी काटते हैं और तख्ती क्या होता है, बोर्ड पर लिखना। ठीक है, ये सब चीज़ें उसने अपने हाथों से, अपने पैरों से करना शुरू कर दिया।
उसने एक स्कूल में दाखिला लिया तो उसने एक स्कूल में एडमिशन भी ले लिया। दाखिला मिलने में भी उसे परेशानी हुई। कहीं तो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता थी, कहीं उसके काम करने की गति को लेकर। जब उसने किसी स्कूल में एडमिशन लिया तो उसमें भी उसको परेशानी आई। क्या परेशानी आई कि कुछ लोग ऐसे थे जो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता में रह के और कुछ लोग इस चीज़ से परेशान रह के कि जो हम काम जल्दी से कर लेते वो उसको का, वो काम ईला को करने में थोड़ा टाइम लगता था। किसी काम को तो वह इतनी फुर्ती से कर जाती कि देखने वाले दंग रह जाते। तो कुछ काम ऐसे जो इतनी जल्दी कर लेती वो, और कुछ काम ऐसे जो सबसे ज़्यादा वो टाइम लगाती। पर किसी किसी काम में, पर किसी किसी काम में थोड़ी बहुत परेशानी तो आती ही थी। वह परेशानियों के आगे घुटने टेकने वाली नहीं थी। उसने दसवीं कक्षा तक पढ़ाई की, वह दस दसवीं की परीक्षा पास नहीं कर पाई। तो कुछ ऐसे काम के जिसको करने में हर किसी को परेशानी आती है, लेकिन उसने वहाँ पे हार नहीं मानी, वो करती गई। ऐसे उसने दसवीं कक्षा तक उसने पढ़ाई की, लेकिन वो दसवीं की परीक्षा जो है वो पास नहीं कर पाई। ईला को ये मालूम ना था कि परीक्षा के लिए उसे अतिरिक्त समय मिल सकता है। उसे ऐसे व्यक्ति की सुविधा भी मिल सकती थी जो परीक्षा में उसके लिए लिखने का काम कर सके। तो क्या वो जो ऐसे बच्चे होते हैं जो नहीं लिख पाते, जो थोड़े स्लो होते हैं, उनको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है, उनको एक, उनको अलग से टाइम दिया जाता है एग्ज़ाम देने के लिए। तो इन सब की जो नॉलेज की, इन सब की जानकारी की ईला को बिल्कुल भी नहीं थी। और उसके साथ साथ ये भी सुविधा दी जाती है ऐसे व्यक्ति को कि उनके साथ एक ऐसा इंसान जा सकता है जो उसका पेपर लिख सकता है, उसका एग्ज़ाम उसका एग्ज़ाम जो परीक्षा है वो लिखने में उसकी हेल्प कर सकता है। लेकिन इन सब चीज़ों के बारे में उसको मालूम नहीं था। ये जानकारी ईला को समय रहते मिल जाती तो कितना अच्छा रहता। उसे इस बात का दुख है, पर यहाँ आकर सब कुछ खत्म तो नहीं हो जाता ना। तो ये सब चीज़ें की इस इस ये सब चीज़ें की जानकारी उसको नहीं थी, जिसके वजह से क्या था, वो दुखी थी। क्या क्या चीज़ें उसको मालूम नहीं थी कि एग्ज़ाम देने के लिए उसको एक्स्ट्रा टाइम मिल सकता है और एक व्यक्ति की सुविधा भी मिल सकती है ताकि वो व्यक्ति उसकी परीक्षा लिख सके। लेकिन इन सब की जानकारी उसको नहीं थी, जिसकी वजह से क्या वो दसवीं कक्षा में वो दसवीं की परीक्षा में वो पास नहीं हो पाई।
यहाँ पर यहाँ आकर सब कुछ खत्म नहीं तो नहीं होता जा, हो जाता ना। उसकी माँ और दादी काशीदाकारी करती थी, वह उन्हें सुई में रेशम पिरोने से लेकर बूटियाँ उकेरते हुए देखती। ना जाने कब उसने काशीदाकारी करने की ठान ली। तो क्या हुआ, यहाँ पे वो रुकी नहीं, यहाँ पे उसने क्या करा, जो उसकी माँ और जो उसकी दादी थी वो कढ़ाई का काम करती थी वो, तो किस तरीके से वो कढ़ाई करती थी, सुई में रेशम पिरोना या उसको अच्छे से उसमें काम करना, सब कुछ वो अच्छे से उसको उनको देख देखा करती थी। और एकदम से उसके मन में भी इच्छा जागने लग गई कि वो भी इस कार्य को, इस काम को वो सीखे। यहाँ भी उसने अपने पैर के अंगूठों का सहारा लिया। तो जब काशीगारी, जब पिरोने का काम होता है और जब बारीक बारीकी का काम होता है, कढ़ाई का काम होता है, इन सब चीज़ों के लिए उसने अपने पैरों के अंगूठों का यूज़ किया। दोनों अंगूठों के बीच सुई थामकर कच्चा रेशम पिरोना कोई आसान काम नहीं था, पर कहते हैं ना, जहाँ चाहा वहाँ रहा। उसके विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी ठुकला दिया। तो जब हम सुई पिरोने का पूरे पूरे पिरोने का जो काम होता है वो इतना आसान नहीं होता पैरों से करना, और वो काम ईला ने कर कर दिखाया। और ये कैसे हुआ, जहाँ चाहा वहाँ रहा। उसने एक बार ठान लिया कि मुझे ये काम करना है, मतलब करना है, तो उसके सामने अपने आप ही बनते गए। किसी को यकीन नहीं था कि वो ये सब कर सकती है, लेकिन उसने सब सो उसने सबको गलत साबित कर दिया। उसने वो चीज़ें कर कर दिखाई जो हर कोई नहीं कर सकता। पंद्रह सोलह साल की होते होते ईला काठियावाड़ी काशीदाकारी में माहिर हो चुकी थी। ठीक है, जो एक कढ़ाई वाला, जब पंद्रह सोलह साल की हुई, जो कढ़ाई का काम था इसमें वो जगह वो माहिर हो गई, वो जगह वो ट्रेन हो गई, उसको अच्छे से वो काम करना आ गया। किस वस्त्र पर किस तरीके के नमूने बनाए जाए, कौन से रंगों से नमूना खिल उठेगा और टाके कौन से लगे, ये सब वह समझ गई थी। तो धीरे धीरे कौन से कपड़े पर किस तरीके का काम होना है, किस तरीके के उसमें कढ़ाई होनी है, किस तरीके के उसमें टाके लगाने हैं, सब चीज़ें वो समझ गई थी। एक साथ ऐसा एक समय ऐसा भी आया जब उसके द्वारा का, काढ़े हुए परिधानों की प्रशंसा लगी। इस परिधानों में काठियावाड़ा के साथ साथ लखनऊ और बंगाल भी झलक रहा था।
ईला ने कठियावाड़ी टाकों के साथ साथ और कई टाके भी इस्तेमाल किए थे। पट्टियों पट्टियों को चिकनकारी से सजाया था। पशु पक्षियों की ज्यामितीय आकृतियों को कसूती और जंजीर से उठा रखा था। तो क्या हुआ, एक ऐसा टाइम पर आया, ऐसा टाइम भी आया जब उसने अपनी जो जो भी उसने जो भी कला की उसने एक इस तरीके से उसने कढ़ाई करी, उसमें इस टाइप की उसने चीज़ें बनाई जिसमें उसने हर टाइप के उसमें टाके करे, हर टाइप के उसने अलग अलग स्टाइल की उसमें कढ़ाई करी उसने, जिसके वजह से क्या हुआ, दूर दूर से लोग वो उस, उसको देखने के लिए आने लगे। तो उसकी जो प्रशंसा की वो हर जगह फैल गई। पारंपरिक डिज़ाइन में ये नवीनता सभी को बहुत भाई। तो उसने इस तरीके से उसको बनाया, उसमें लखनऊ लखनऊ की झलक, बंगाल की झलक, काठियावाड़ा की झलक वो अलग अलग जगह की टाकों टाकों का उसमें नमूने बनाए हुए थे, अलग अलग चीज़ों से कढ़ाई करी हुई थी, जिसकी वजह से क्या हुआ, वो चीज़ इतनी ज़्यादा सुंदर, इतनी ज़्यादा खिलने लगी कि जिसकी वजह से दूर दूर से लोग उसको देखने के लिए आने लगे और वो इतनी ज़्यादा सुंदर लग रही कि हर किसी को वो भा गई। ईला के पाँव अब रुकते नहीं हैं। आंखों में चमक, होठों पर मुस्कान और अनूठा विश्वास लिए वह सुनहरी रुपहली बूटियां उकेरते थकती नहीं है। तो अब अब जो जिस काम के लिए उसको एक, जिस काम के लिए जिस काम के लिए पहले वो इतना घबरा जाती थी कि कैसे होगा काम, अब वो उस काम को करने के लिए बिल्कुल भी बिल्कुल भी घबराती नहीं है। उसको अपने फेस पे एक स्माइल लेकर उस काम को वो कर लेती है। ठीक है, ये एक स्टोरी है ईला नाम की एक लड़की के ऊपर। अब वो जो जिस शुरू में जिस चीज़ से उसको परेशानी की, वो अपने हाथों से काम नहीं कर पाती थी, उसने अपने सारा काम उसने पैरों से करना सीखा। तो उसने अपने उस चुनौती को उसने पूरा किया और आज के टाइम पे वो इतनी ज़्यादा फेमस है। ठीक है, उसने हर हर चीज़ जो हाथों से कढ़ाई करते थे जो लोग, उसने उसको पैरों से करना उसने शुरू किया। ठीक है, ये आपकी स्टोरी है, क्या नाम है इसका, जहां चाहा वहां रहा। तो आप इसको अच्छे से रीड कीजिएगा। ठीक है, कल मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, अपना ध्यान रखिएगा और इसकी एक्सरसाइज आप ट्राई करना। तो thank you.